तो आज हम सीखेंगे कि आप क्लॉक के कुशिंस को कुछ सेकंड्स में कैसे सॉल कर सकते हैं तो सबसे पहले जैसा कि हम जानते हैं कि क्लॉक आपका एक इंपॉर्टन टॉपिक है जो कि आपके ज्यादतर कॉंपटिटिव एक्जाम्स में अल्मोस्ट आता ही है हर बार तो सबसे पहले क्लॉक का बेसिक स्ट्थ्र समझते हैं है क्लॉक आपके 4 मेजर पार्ट 17 ट्री सिक्स अनडका 9 आपके 4 पॉर कॉर्टर्स होते हैं एक एक इसके आपके 66 मिनट्स होते हैं बीच में तो basically आपके पास जो questions आते हैं वो कभी कभा questions से आते हैं what is the angle between the minute and are and when the time is 930 तो जो basically ज्यादे तर बच्चे जो गलतियां कर देते हैं वो यह करते हैं कि वो सोचते हैं कि 9 पे हम हम our hand को ऐसे बनाते हैं then 30 यह आपका 930 हो गया तो यह आपका टोटल 360 होता है तो इसमें से 90 minus करके हमारा 270 answer आ गया तो यह बच्चे गलति कर देते हैं बट आप कोई गलति नहीं करनी तो हम सीखते हैं कि इसको कैसे improve कर सकते हैं तो हम एंगल समझते हैं पहले हुआ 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 है तो हम सबसे पहले यह देखते हैं कि जो हमारे minutes होते हैं इदर छोटे वाले आपके symbols होते हैं यह आपके total 60 होते है 60 स्वारी 60 symbols है और आप जानते हैं कि यह जो आपका पूरा circle है यह आपका 360 डिगरी का एंगल बनाएगा तो हम सबसे पहले यह निकालेंगे कि जो आपका एक जो माइन्यूट सा है इसके बीच का एंगल कितना है तो total 360 डिगरी है यह आपका पूरा एंड एक मिनट का आपको निकालना है तो इसको हम 60 से डिवाइट कर देंगे 6 डिगरी means कि जो आपके यह छोटे वाले हैं इनके बीच का आपका जो एंगल इसके बीच का एंगल आपका 30 डिगरी है 6 इंटो 5 इसके बीच का भी 30 डिगरी 30 ऐसे आपके सभी आर्स के बीच में 30 30 डिगरी का एंगल है तो सबसे पहले हमें यह समझना है कि जो हमारा टाइम होता है जैसे सपोज मैंने आपको बताया था 9 30 इसमें जो आपने यह अंगल लिया था हम इसको नहीं ले सकते क्योंकि जैसे जैसे हमारी जो मिनट है वह आगे बढ़ती है हमारी जो आर हैंड वह भी थोड़ा-थोड़ा उपर जाने लगती है मेंस कि जब अगर आपके 9 30 हो रहेंगे तब एक्चुली में जो आपकी यह आर वाली जो हैंड है यह आपका 9 पर नहीं होगा यह इसलाइटली उपर होगा मेंस 9 & 10 के बीच में होगा यह सपोस्थ 10 है गर 9 30 हो रहें तो आपके सेंटर में होगा तो आपका 270 वाला जो आंसर है वो गलत हो जाएगा तो हम देखते हैं कि जो आर हैंड है वो एक मिनट में कितने डिग्री मूव करती है तो जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे 60 मिनट्स है 60 मिनट्स और जो इनके बीच का डिस्टेंस है वो है 30 डिग्री 60 मिनट्स में आपकी जो आर हैंड होता है उसको इतना डिस्टेंस मूव करना होता है तो हम इससे निकाल सकते हैं कि वो एक मिनट में कितना डिस्टेंस मूव करेगा means की 60 minutes में अगर आपका 30 degree move कर लिए hour hand तो 1 minute में आपका 30 by 60 means की half degree अगर आपकी जो minute hand है वो एक minute move करती है तो आपका जो hour hand है वो half degree move करेगा तो अब इससे हम question try करते हैं जो हमारा 930 वाला question था 930 12,6,3 and 9 इसको हम ऐसे बना देते हैं slightly उपर तो हम सबसे पहले क्या करते हैं यह आप जानते हैं कि यह पूरा आपका 180 degree होगा अगर हम जो hour hand ने distance move किया है उसको हम 90 में add कर दें तो हमारे जो total angle है वो आ जाएगा 180 plus 90 270 में अगर हम जो hour hand ने distance move कर रहा है 9 से उसको add कर दें तो हमारा जो वो आ जाएगा angle तो हमारे पास 30 minutes है अगर एक minute में hour hand half degree move करती है तो 30 minutes में 30 into half which means 50 degree 15 degree तो अगर हम 270 में 15 add कर दें तो यह आपका answer आजाएगा 285 degree और यहीं आपका angle है 9 30 के time पर hour hand और minute hand के बीच में हम एक और example लेकर देखते हैं हम लेते हैं 10 30 का time 10 30 पर आपकी clock कुछ ऐसी होगी 12 6 3 & 9 तो 10 & 11 8 7 यह आपकी 10 से slightly उपर रखेंगे तो हमें यह एंगल निकालना है total तो सबसे पहले हम इसको थोड़ा split करते हैं यह 180 डिग्री है आपका यह 60 डिग्री है क्योंकि दो consecutive hours के वीच में 30 डिग्री यह आपका 60 डिग्री हो जाता है तो हमें बिसिकली यह एंगल और निकालना है जो इसको हम 240 में add कर देंगे तो इस एंगल निकालने के लिए यह आपका total 60 है तो अगर हम 60 में से जो हमारे और डिस्टेंस एंगल मूव किया है यहां पर इसको माइनस कर दें तो हमारे यह एंगल आ जाएगा तो जो डिस्टेंस इसने मूव करा है 40 मिनिट्स में वान मिनट में हाफ डिग्री तो 40 मिनिट्स में 40 बाइट टू इस ट्वेंटी डिग्री तो और हैं ने करने का एक बेसिक सा कंसेप्ट है आप जो एंगल साते इनको स्प्लिट करें और स्प्लिट करके सबको बाद में एक साथ आड़ करतें कि अ कि अ